Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ gobhi ka paratha, जो सभी को बहुत ही पसंद आता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही टेस्टी और लाजवाब gobhi ke paratha. तो यहाँ पे मैंने गोभी ले लिए हैं। मैंने इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के अच्छे से इसको चेक किया है कि कीड़े वीड़े ना हो, और धो भी लिया है मैंने इसको। उसके बाद मैं इस कद्दूकस से गोभी को कद्दूकस कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने गोभी को कद्दूकस कर लिया है, ये देखिए। अभी इसमें जो पानी है उसको मैं इस कपड़े से अच्छे से निचोड़ लूँगी। इस तरह से इसमें डाल के पानी पूरा हम इसका निकाल देंगे ताकि हमारे पराठे फटे ना और हमारे पराठे अच्छे से बन जाए। तो इसका पानी मैं पूरा निकाल दूँगी, अच्छी तरह से निचोड़ दूँगी इसको, पानी पूरा इसका निकल जाएगा इस तरह से। ये देखिए कितना पानी इसमें निकल रहा है। तो पूरा ही पानी हम निकाल देंगे। और यहाँ पे मैंने पानी निकाल लिया और ये देखिए बिल्कुल ड्राई हो चुका है हमारा गोभी। अभी मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मैं मिर्च पाउडर इस पर डाल दूँगी, ये देखिए। उसके बाद मैं इसमें धनिया पाउडर डालूँगी, गरम मसाला डालूँगी, चाट मसाला डालूँगी, पाउडर मैं डाल दूँगी और अमचूर पाउडर भी डाल दूँगी मैं यहाँ पे। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अमचूर पाउडर से भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ थोड़ा सा। और उसके बाद मैं इसमें कसा हुआ अदरक और धनिया पत्ती मैंने कट करके रखा है, वो मैं इसमें मिक्स कर दूँगी और अच्छी तरह से मैं मिला लूँगी। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है। आटा भी मैंने पहले लगा के रख दिया था, तो यहाँ पे मेरा आटा भी रेडी हो चुका है। ये देखिए मैं थोड़ा सा इसको मसल लेती हूँ इस तरह से। उसके बाद हम पराठे बनाएंगे। तो ये देखिए नमक मैंने नहीं डाला था, तो मैं थोड़ा सा काला नमक और सफ़ेद नमक दोनों ही मिक्स करके डालूँगी इस पर। बहुत अच्छा टेस्ट आता है काले नमक से पराठों में। तो मैं दोनों नमक थोड़ा-थोड़ा मिक्स करके ये देखिए मैं डाल देती हूँ। नमक पहले से नहीं डालिएगा, नहीं तो नमक पानी छोड़ता है, पराठे फटने का डर रहता है। अभी मैं यहाँ पे अच्छे से नमक को भी मिक्स कर देती हूँ। और तवा भी मैंने रख दिया है गर्म होने के लिए। तो ये देखिए मसाला में नमक भी मिक्स हो चुका है। अब हम पराठे बेल लेते हैं। तो यहाँ से मैं पराठे के लिए आटा ले लेती हूँ और उसको कटोरी की तरह से गोल बनाकर मैं फील करती हूँ पराठों को। तो वैसे ही मैं इसको थोड़ा सा गोल कर लूँगी। और उसमें जो मिक्सचर हमने रेडी किया है पराठे के लिए गोभी का, वो मैं इसमें भर लूँगी। कम ज़्यादा आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। ये देखिए, थोड़ा सा मैं मसालों को प्रेस करके इसको बंद कर दूँगी। इस तरह से अच्छे से इसको बंद कर देना है। ये देखिए, अभी मैं बेल लूँगी। पराठों को हल्के हाथों से ही बेलेंगे। ज़्यादा प्रेस करने से पराठों के फटने का डर रहता है, तो मैं हल्के हाथों से ही बेल रही हूँ ताकि पराठे हमारे फटे ना। ये देखिए, और मैंने तवे पे डाल दिया है। एक तरफ से paratha मेरा सिक चुका है, मैं दूसरी तरफ से इसको सेक लेती हूँ। अभी मैं घी से सेकूँगी पराठे, तो मैं इस पर घी लगा लेती हूँ अच्छी तरह से। ये देखिए, और दूसरी तरफ भी मैं इसी तरह से घी लगा लूँगी और पराठे हमारे, ये देखिए, दूसरी तरफ से भी सिक चुके हैं। तो इस तरह से मैं घी लगा लूँगी। आप चाहे तो ऑयल से भी पराठे सेक सकते हैं। और पराठे हमारे अच्छे से सिक चुके हैं और बहुत ही क्रिस्पी भी हो चुका है। ये देखिए, मैं पलट के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए कितने क्रिस्पी हमारे पराठे बने हैं। तो यहाँ पे हमारा paratha रेडी हो चुका है। ये देखिए, मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ और दूसरे पराठे भी मैं डाल दूँगी तवे पे। और ये दूसरा paratha भी हमारा रेडी हो चुका है। इसी तरह से मैं बाकी पराठे भी सेक लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने पराठे सेक लिए हैं और प्लेट भी लगा दी है। तो ये देखिए, हरी चटनी मैंने बनाई थी पराठों के लिए। तो आप लोग बताइएगा ज़रूर मेरी रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कमेंट करिए। मैं मिलूँगी नेक्स्ट video में। Bye bye.